Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। देखिए आज हम laddu gopal जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी winter special new design dress बनाएंगे। आप देख सकते हैं हमने बहुत ही प्यारा सा ये जैकेट बनाया हुआ है। ये गले तक एकदम कवर है, जिसे कान्हा जी को कहीं से भी ठंड नहीं लगेगी। आगे की तरफ से हमने इसमें टिप टैप बटन लगाया हुआ है, जिसे हम कान्हा जी को जैकेट पहनाकर और आगे से ऐसे टिप टैप बटन बंद कर देंगे। साथ में हमने कान्हा जी के लिए एक बहुत ही प्यारी सी पैंट भी बनाई है, जिससे कि उनके पैर में भी बिल्कुल ठंड नहीं लगेगी। और साथ ही साथ हमने कान्हा जी के लिए ये इतनी प्यारी सी कैप बनाई है, जो कि एकदम न्यू डिज़ाइन की कैप है। इस कैप से कान्हा जी के कान भी बहुत अच्छे से ढके रहेंगे चारों तरफ से, और इसका लुक भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। इस ड्रेस को और कैप को बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस और कैप बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी बहुत आसानी से ये ड्रेस और कैप बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special dress और कैप बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक रुमाल ले लिया है। ये फर वाला रुमाल है जो कि बहुत मुलायम होता है, और जब हम इसे ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहनाते हैं तो सर्दियों में ये उनके लिए बहुत ज़्यादा आरामदायक भी रहता है। सबसे पहले हम कान्हा जी के लिए पैंट बनाएंगे। तो पैंट बनाने के लिए हमें देखिए इसकी चौड़ाई देखनी है पहले। इसकी यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल चौड़ाई है वो पौने दस इंच यानी कि nine point seven five inch आ रही है। अब यहाँ से देखिए ये इंटरलॉक है, इधर की तरफ से हम इसको मेज़र करेंगे और ढाई इंच यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच पर मेज़र करते हुए हमें इसको लास्ट तक मार्किंग कर लेनी है। अब हम सारी मार्किंग्स को मिलाकर और इसको कट कर लेंगे। अब कटिंग करने के बाद देखिए ये रुमाल जो है वो दो पीसेस में डिवाइड हो गया है। तो ये जो पतला वाला पीस है इसे हम पैंट बनाएंगे, ये जो चौड़ा वाला पीस है इसको अभी हमें साइड में रखना है। अब हमें इसको पलट कर पीछे की तरफ से रखना है और ऊपर से हम इसको ऐसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाकर इसको लास्ट तक जॉइंट कर लेंगे। फोल्ड करके सिलाई लगाने के बाद अब हमने ये इलास्टिक ले लिया है। इसकी जो टोटल लंबाई है वो हमने साढ़े छः इंच यानी कि सिक्स पॉइंट फाइव इंच रखी है। अब हमें यहाँ से सेफ्टी पिन डालना है और किनारे से हम इसमें इलास्टिक डालना शुरू करेंगे और इधर की तरफ से हम इलास्टिक निकाल लेंगे।
इलास्टिक डालने के बाद अब किनारे से हम देखिए थोड़ा सा इलास्टिक ऐसे बाहर निकालेंगे और यहाँ पे सिलाई लगाकर इसको अच्छे से जॉइंट कर लेंगे। थोड़ा सा इलास्टिक हमें बाहर निकाल के फिर सिलाई लगानी है, जिससे कि ये अच्छे से यहीं पे लॉक हो जाएगा और इलास्टिक निकलेगी नहीं। इसी तरीके से इधर की तरफ से भी हमें थोड़ा सा इलास्टिक बाहर की तरफ निकाल के रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। लॉक करने के बाद जो इलास्टिक थोड़ा थोड़ा सा निकला है इसको हम कट करके निकाल देंगे दोनों तरफ से। अब हमें इसको पलटकर ऐसे फोल्ड कर लेना है। सीधी वाली साइड हमें अंदर की तरफ से रखनी है और ऐसे फोल्ड करके हम इसको किनारे से सिलाई लगाकर पहले जॉइंट करेंगे। किनारे से लॉक करने के बाद अब हमें इसको बीच में से एकदम बराबर करते हुए फोल्ड करना है और जहाँ से हमने सिलाई लगाई है हमें इसको फोल्ड करके यहाँ पे रखना है। ऐसे पूरा फोल्ड नहीं करेंगे हम, जहाँ से हमने सिलाई लगाई वहाँ पे हमें इसको फोल्ड करके रखना है और अंदर की तरफ से भी हम इसको एकदम बराबर करके रखेंगे इस तरीके से। अब यहाँ सेंटर में देखिए इधर से ओपन वाली साइड है और यहाँ पे ये फोल्डेड वाली साइड है। तो अब ये सेंटर जो है यहाँ पे हमें तिकोने में छोटा सा कट लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं, एकदम छोटा सा कट लगाएंगे हम। देखिए तिकोने में हमने एक छोटा सा कट लगाया। जब हम इसको ओपन करेंगे तो इस तरीके से शेप आएगा। अब हमें यहाँ से यहाँ तक इसको दो तीन बार सिलाई लगाकर अच्छे से लॉक कर लेना है। नीचे से सिलाई लगाकर लॉक करने के बाद अब हमें यहाँ पे छोटे से कट्स लगा लेने हैं, जिससे कि जब हम इसमें पलटेंगे तो फिनिशिंग भी आएगी और कान्हा जी को ड्रेस पहनाने में आसानी भी होगी। अब हमें इसको पलट कर सीधा लग कर लेना है। सीधा करने के बाद देखिए कान्हा जी के लिए पैंट बनकर तैयार है। अब हम ऊपर के लिए जैकेट बनाएंगे। अब हम जैकेट बनाएंगे तो बचा हुआ कपड़ा हमने ले लिया है। देखिए इधर की तरफ से ये कटिंग वाली साइड है, इधर से हमें इसको कट नहीं करना है। जिधर से ये इंटरलॉक है उधर की तरफ से हम इसको अब मेज़र करेंगे। तो यहाँ नीचे से मेज़र करते हुए हमें चार इंच पे मार्किंग करनी है और फिर सारी मार्किंग्स को मिलाकर हम कपड़ा कट करके निकाल लेंगे। चार इंच पे मेज़र करते हुए हमने देखिए इसको मार्किंग करके कट कर लिया है। अब दो पीसेस हो गए हैं, तो ये वाला जो पतला वाला पीस है इसको हम हटा देंगे, इसे हम कान्हा जी के लिए कैप बनाएंगे और ये जो चौड़ा वाला पीस हमने कट किया इसे हम जैकेट बनाएंगे। अब हमें इसको दोनों तरफ से फोल्ड करते हुए ऐसे सेंटर में लेके आना है। ये जो इंटरलॉक है दोनों तरफ से इसको हम एकदम सेंटर में रखेंगे और एक बार और इसको हमें ऐसे फोल्ड कर लेना है। अब इधर से फोल्डेड वाली साइड है और इधर से ये ओपन वाली साइड है, तो जो ओपन वाली साइड है यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है। ऊपर से मेजर करते हुए सबसे पहले हम हाफ इंच यानी कि आधा इंच पे देखिए ऐसे मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद हमें ऊपर से ही मेजर करते हुए दो इंच पे मार्किंग करनी है। देखिए ऊपर से मेजर करते हुए पहले हमने हाफ इंच यानी आधा इंच पे मार्किंग की, फिर हमने ये दो इंच पे मार्किंग की है। अब हमें एक मार्किंग ढाई इंच यानी कि 2.5 इंच पे करनी है। अब देखिए हमने ये जो आधे इंच पे मार्किंग की है तो यहाँ किनारे से हमें तिरछे में लाइन खींचते हुए इस आधे इंच पे मिला लेना है।
और यहाँ पे जो हमने दो इंच और ढाई इंच पे मार्किंग की है, यहाँ पे भी हमें ऐसे तिकोने में शेप बनाना है। अब हम इसको कट करेंगे ऊपर की तरफ से, और यहाँ जो हमने मार्किंग की थी यहाँ से कट करने के बाद अब हमें नेक की कटिंग करनी है। बहुत बड़ा नेक हम नहीं कट करेंगे, आप चाहें तो ऐसे देखिए मार्किंग भी कर सकते हैं यहाँ पे गोलाई में, या फिर आप डायरेक्ट भी ऐसे नेक की कटिंग कर सकते हैं। गोलाई में हम छोटा सा नेक कट करेंगे। कट करने के बाद जब हम इसको ओपन करेंगे तो देखिए इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ ऊपर की तरफ से ये जॉइंट है तो इसको हमें यहाँ से कट करके अलग-अलग कर लेना है। इस तरफ से भी हम इसको अलग कर लेंगे। हमें सिर्फ ऊपर की तरफ से ही इसको ऐसे अलग करना है, नीचे की तरफ से हमें इसको जॉइंट ही रहने देना है। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे और फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे। इधर की तरफ से भी हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाकर जॉइंट करेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाकर जॉइंट करेंगे। सिलाई लगाकर जॉइंट करने के बाद अब देखिए इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ नीचे की तरफ से भी हमें इसको ऐसे फोल्ड करना है सिर्फ एक बार, और ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा लेनी है। ऐसे ही हम इसको लास्ट तक फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। फोल्ड करके सिलाई लगाने के बाद अब देखिए हमने फिर से ये पतली वाली इलास्टिक ले ली है और इसमें हमें सेफ्टी पिन लगा लेना है। अब यहाँ से देखिए हमने जब फोल्ड करके सिलाई लगाई तो यहाँ पे इंटरलॉक हुआ है, तो ये जगह खाली है तो इसी में से हम डालेंगे और यहाँ से डालते हुए देखिए यहाँ से हम इलास्टिक निकाल लेंगे। हमने देखिए इलास्टिक डालकर निकाल लिया है। अब इधर की तरफ से भी हम इसको सिलाई लगाकर इलास्टिक को यहीं पे जॉइंट कर लेंगे और थोड़ा सा इलास्टिक बाहर निकला होना चाहिए जिससे कि अच्छे से ये यहाँ पर लॉक हो जाए। और इधर से भी हम इलास्टिक को यहाँ पे सिलाई लगाकर लॉक कर लेंगे। इलास्टिक लॉक करने के बाद अब हम इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद आप देख सकते हैं जैकेट का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब यहाँ स्लीव पर और बाह पर हम एक लेस लगाएंगे। तो मैंने देखिए ये वाइट कलर की पॉम पॉम लेस ले ली है। ये मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाती है और अगर आपके पास इसमें की लेस नहीं हो तो आप कोई भी दूसरी वाइट कलर की लेस भी लगा सकते हैं, या फिर आप जिस भी कलर के रुमाल से ये ड्रेस बना रहे हैं उससे मैचिंग की लेस यूज़ कर लें। अब देखिए हमें इसको यहाँ रखना है इस तरीके से स्लीव पे, और आप चाहें तो इसको सुई धागे से टक करके भी जॉइंट कर सकते हैं या फिर आप इसको सिलाई मशीन से भी चारों तरफ से लगा सकते हैं। हमें ये दोनों स्लीव पे लगा लेना है। इसके साथ ही साथ हम इसको गले पर भी यहाँ से यहाँ तक लगा लेंगे। लेस लगाने के बाद अब हमने ये टिप टैप बटन ले लिया है। यहाँ आगे की तरफ से हमें ये टिप टैप बटन लगा लेना है। तो पहले देखिए हम इसको ओपन करेंगे और एक टिप टैप बटन हम यहाँ पे लगाएंगे और जो दूसरा टिप टैप बटन है इसको हम यहाँ पे लगा लेंगे। अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं।
अब हम कान्हा जी के लिए कैप बनाएंगे। कैप बनाने के लिए रुमाल का जो बचा हुआ कपड़ा था हमने वो ले लिया है। सबसे पहले हमें देखिए सिर्फ एक तरफ का, दोनों तरफ का नहीं, सिर्फ एक तरफ का ये जो इंटरलॉक हुआ है इसको हम कट करके निकाल लेंगे। अब जिधर की तरफ से हमने इसको कट करके निकाला है उधर की तरफ से ही हमें मेज़र करना है और सेवन इंच पर मार्किंग कर लेनी है। ऊपर से भी हम सेवन इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोनों मार्किंग्स को मिलाकर हम इसको कट करके अलग कर लेंगे। अब देखिए ये जो पीस है इसको हमें अलग रखना है, इसको हमें फेंकना नहीं है। अब हमें फिर से ये वाइट कलर की लेस लेनी है और इसको यहाँ नीचे की तरफ से हम यहाँ से यहाँ तक लगा लेंगे। लेस लगाने के बाद अब हमें इसको बीच में से बराबर करते हुए फोल्ड करना है। सीधी वाली साइड हमने अंदर की तरफ से रखी है और यहाँ किनारे से हम सिलाई लगाकर इसको जॉइंट कर लेंगे। किनारे से सिलाई लगाने के बाद अब यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि कान्हा जी के सिर के हिसाब से मेजरमेंट सही है या नहीं, या फिर आप इसको चाहें तो थोड़ा सा यहाँ किनारे से सिलाई लगाकर इसकी चौड़ाई बढ़ा भी सकते हैं। और अगर ज़्यादा बड़ा हो गया है तो आप यहाँ से थोड़ा सा आगे की तरफ से सिलाई लगाकर इसको छोटा भी कर सकते हैं। अब देखिए हमने ये सुई धागा ले लिया है। यहाँ ऊपर की तरफ से हम इसको टक करेंगे तो हमें ऊपर से आधा इंच नीचे से यहाँ से टक करना है, एकदम ऊपर से नहीं हम टक करेंगे। देखिए यहाँ से हम इसको ऐसे सुई धागे से टक करना शुरू करेंगे। इसी तरीके से टक करते हुए हमें इसको चारों तरफ से सुई धागे से टाँक लेना है। चारों तरफ से टक करने के बाद अब हमें खींच कर इसको अच्छे से टाइट कर लेना है और दो बारी धागे को हम यहीं पे लपेट लेंगे एकदम अच्छे से, जिससे कि अच्छे से लॉक हो जाएगा। लपेटने के बाद अब हम इसको सुई धागे से टक करके यहीं पे लॉक कर लेंगे, जिससे कि ये खुले नहीं। अच्छे से लॉक करने के बाद अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट करके ऐसे निकाल देंगे। बहुत नीचे से हम नहीं इसको कट करेंगे क्योंकि ये खुलने लगेगा फिर। लॉक करने के बाद अब हम इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। अब देखिए ये जो बचा हुआ कपड़ा था हमें इसको लेना है और जिधर की तरफ से ये इंटरलॉक है वहाँ से हम इसको ऐसे मोड़ेंगे। देखिए ऐसे पतले पतले से हम इसको प्लेट्स डालेंगे दोनों तरफ से, एक तरफ से नहीं, जिसे कि आगे से ये ऐसे गोलाई में आ जाएगा। अब ऐसे फोल्ड करने के बाद हमें देखिए इसको यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है। दोनों तरफ से फोल्ड करते हुए हमने देखिए इस पे सिलाई भी लगा ली है। हमें सिर्फ ध्यान रखना है कि आगे की तरफ से ये गोल भी होना चाहिए और यहाँ से इसमें चौड़ाई भी होनी चाहिए। अब एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट करके निकालेंगे तो एकदम पास से नहीं कट करेंगे हम। कट करने के बाद अब देखिए इसका शेप कुछ ऐसे आएगा। हमें कैप लेनी है और अंदर की तरफ से हमें इसको रखना है इस तरीके से, और यहाँ से यहाँ तक बीचों बीच में इसको हम सुई धागे से टक करके जॉइंट कर लेंगे।
टक करके ज्वाइन करने के बाद अब आप देख सकते हैं कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सी कैप बनकर भी बिल्कुल तैयार है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे laddu gopal जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress और कैप बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस और कैप अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.